नमस्कार, मैं हूं सलामत अली और आप देख रहे हैं DRV NEWS. लगातार कोरोना अपने पैर पसार रहा है, वहीं राज्य सरकार भी इससे लड़ने की पूरी तैयारी में जुटी हुई है। इसी बीच लॉकडाउन की खबरें लगातार गरमाती जा रही है। लॉकडाउन कई जगहों पर लगाया भी गया है। कई गाइडलाइंस के तहत वीकेंड लॉकडाउन का ऐलान भी महाराष्ट्र में किया गया है। इसी बीच अब व्यापारी संगठन भी इसका विरोध करते दिखाई दे रहे हैं। व्यापारी संगठनों की यदि माने तो उनका साफ तौर पर कहना है कि यदि लॉकडाउन लगा तो वो पूरे महाराष्ट्र भर में इसका विरोध करेंगे। महाराष्ट्र में जहां एक तरफ लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, वहीं दूसरी ओर महाराष्ट्र सरकार के मिनी लॉकडाउन के फैसले से व्यापारिक क्षेत्र में भारी आक्रोश दिखाई दे रहा है। व्यापारियों का कहना है कि राजनीतिक विवादों में फंसी महाविकास आघाड़ी सरकार कोरोना महामारी पर नियंत्रण तो कर नहीं पा रही है और फिर से 25 दिन का कड़ा लॉकडाउन लगाकर व्यापारियों और मजदूरों को बर्बादी के कगार पर पहुंचा रही है। अब तक लाखों व्यापारी पिछले साल के लंबे लॉकडाउन के कारण हुए अभूतपूर्व घाटे और कर्ज के बोझ से दबे हुए हैं और उससे उभर भी नहीं पाए कि फिर से सरकार व्यापार बंद कर रही है। अब 25 दिन के नए नुकसान की भरपाई कैसे होगी, ये सवाल भी व्यापारी उठा रहे हैं। व्यापारिक संगठनों के महासंघ कैट ने महाराष्ट्र सरकार के लॉकडाउन के फैसले का कड़ा विरोध करते हुए आंदोलन की चेतावनी दी है। महासंघ ने सरकार की मंशा पर सवाल उठाते हुए कहा कि सरकार ने लाखों छोटे दुकानदारों को तो अपनी दुकानें 25 दिन बंद करने का आदेश दिया है, लेकिन बड़ी ऑनलाइन कंपनियों का व्यापार चालू रखा है। उन्हें माल बेचने और कमाई करने की छूट दी गई है। ये तो छोटे व्यापारियों के साथ घोर भेदभाव है, इसलिए पूरे राज्य में व्यापारी लॉकडाउन का विरोध करेंगे और सरकार से मांग करेंगे कि यदि बंद करना है तो 25 दिन के व्यापार बंद के नुकसान की भरपाई भी की जाए। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। इसके अलावा हमारे चैनल DRV NEWS को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।